नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tech Amplify में। दोस्तों फिर से एक और वीडियो लेके आ गया हूं मैं आपके लिए। दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको हमारी वीडियो पूरी क्यों देखनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं मैं आपको पांच ऐसे स्मार्टफोन जो कि बारह हज़ार रुपये के नीचे आ जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्मार्टफोन्स हैं जो कि कैमरे के लिए बने हैं, यानी कि कैमरा उनमें बहुत ज़्यादा अच्छा दिया हुआ है। कुछ ऐसे स्मार्टफोन हैं जिसमें आपको बैटरी बैकअप अच्छा देखने को मिलेगा, कुछ ऐसा है जिसमें प्रोसेसर, और दो स्मार्टफोन मैं आपके लिए ऐसा बताऊंगा जिनमें आपको ओवरऑल पैकेज जो देखने को मिलेगा स्पेक्स का वो सारा का सारा ही अच्छा देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक बने रहना, इस वीडियो को एंड तक देखना। यदि आप कोई भी बारह हज़ार रुपये के नीचे तक का स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो इस वीडियो को देखकर जरूर से आपने कोई ना कोई स्मार्टफोन पसंद कर लोगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में मैं चार कंपनियों के पांच स्मार्टफोन बताने वाला हूं, यानी कि एक कंपनी ऐसी होने वाली है जिसके मैं आपको इसमें दो स्मार्टफोन बताऊंगा। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, एक एक करके जैसे जैसे मैं स्मार्टफोन बताता जाऊंगा, उससे पहले आपको यहीं पर पॉज कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि वो कौन सी कंपनी होने वाली है जिसके मैं दो स्मार्टफोन बताऊंगा। तो अगर आप गैस सही करते हो तो शायद मैं उसकी कमेंट को अगली वीडियो में शो करूँ या फिर उस कमेंट को पिन भी कर लूँगा। तो चलिए दोस्तों पहले स्मार्टफोन की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जो स्मार्टफोन आता है वो आता है Redmi company की तरफ से, जो कि हाल ही में एक स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है redmi nine power, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है। अब इसके यदि हम फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डिस्प्ले जो है छह पॉइंट तिरपन इंच की full H D I P S L C D display देखने को मिलती है। प्रोसेसर की यदि बात करें तो आपको उसमें Qualcomm Snapdragon six sixty two processor देखने को मिलता है। और बैटरी की बात करें तो छह हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। और चार्जर की बात करें तो आपको साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिलता है। कैमरे सेटअप की बात करें तो आपको इसमें अड़तालीस प्लस आठ प्लस दो प्लस दो का बैक कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें चार कैमरे हैं और फ्रंट में आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। और इसके यदि हम प्राइस की हम बात करें तो आपको ये ग्यारह से बारह हज़ार रुपये के नीचे जरूर से देखने को मिल जाता है। जितने भी स्मार्टफोन मैं आपको बताऊंगा वो बारह हज़ार रुपये के या फिर बारह हज़ार रुपये के नीचे ही आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं हमारे सेकंड नंबर के स्मार्टफोन की, जिसका नाम है realme seven आई। दोस्तों ये भी एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है। यदि आप Realme में कोई भी बारह हज़ार रुपये का तक का स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो realme seven आई ले सकते हो, या फिर ज़्यादा का भी लेना चाहो तो Realme की जो सेवन सीरीज है वो ओवरऑल ही काफ़ी ज़्यादा अच्छी सीरीज है। तो realme seven आई की यदि हम फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डिस्प्ले छह पॉइंट पाँच इंच की देखने को मिलती है, जो कि एच डी प्लस डिस्प्ले है, लेकिन इसमें आपको नाइन्टी हर्ट्ज का पैनल देखने को मिलता है। और प्रोसेसर की बात करें तो इसमें भी आपको सेम प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि है Snapdragon six sixty two processor. और बैटरी की बात करें तो आपको इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। और चार्जर की बात करें तो अठारह वाट का चार्जर भी देखने को मिलता है। और कैमरे की बात करें तो आपको इसमें बैक में चार कैमरा का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पहला कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, दूसरा कैमरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा कैमरा दो मेगापिक्सल का, चौथा कैमरा भी दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और प्राइस तो आपको पता ही है कि बारह हज़ार रुपये तक में आपको स्मार्टफोन जरूर से देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं हमारे तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की, जो कि एक अलग ही कंपनी का, अलग नहीं है मतलब इन कंपनियों से जो आज के टाइम में बहुत ज़्यादा चल रही है, उनमें से एक थोड़ी अलग कंपनी जिसका नाम है मोटोरोला। अब मोटो ने भी काफ़ी टाइम पहले यानी कि कुछ ही टाइम पहले एक अच्छा स्मार्टफोन लॉन्च किया है, तो मैंने सोचा उसको भी अपनी लिस्ट में शामिल कर लेता हूं। तो जिसका नाम होने वाला है मोटो जी नाइन पावर। अब redmi nine power है तो उसमें भी पावर के लिए बैटरी वगैरह अच्छी दी गई है, प्रोसेसर अच्छा दिया है, तो इसमें भी मोटो जी नाइन पावर में भी आपको कोई ना कोई चीज़ अच्छी देखने को मिलेगी, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के फीचर्स की। तो आपको इसमें डिस्प्ले जो देखने को मिलती है वो छह पॉइंट अस्सी इंच की I P S L C D display देखने को मिलती है। प्रोसेसर भी आपको दो स्मार्टफोन की तरह सेम देखने को मिलता है, जो कि Qualcomm Snapdragon six sixty two processor. और बात करें कैमरे की, तो बैक में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पहला कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, दूसरा कैमरा दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और तीसरा कैमरा भी दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो छह हज़ार एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिलती है। चार्जर आपको इसमें बीस वाट का देखने को मिलता है। तो पावर का मतलब आपको इसमें पता ही चल गया होगा, जैसे आपको कैमरा भी काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलता है और आपको इसमें प्रोसेसर भी सही देखने को मिलता है और सबसे बड़ी बात बैटरी इसमें आपको छह हज़ार एम एच की देखने को मिलती है। तो redmi nine power यानी कि छह हज़ार एम एच की battery, Moto G nine power यानी कि छह हज़ार एम एच की बैटरी। तो पावर जिस स्मार्टफोन के पीछे लग जाता है यानी कि उसमें बैटरी छह हज़ार एम एच से कम नहीं होने वाली है। अब बात करते हैं चौथे नंबर के स्मार्टफोन की। ये काफ़ी ज़्यादा स्पेशल स्मार्टफोन है हमारे इंडियंस के लिए, क्योंकि एक इंडियन ब्रांड को मैंने शामिल किया है, जो कि आपको पता ही चल गया होगा मैंने कौन से स्मार्टफोन को अपनी वीडियो में शामिल किया है, जिसका नाम है Micromax in note one. तो इसके भी यदि हम फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको डिस्प्ले छह पॉइंट सड़सठ इंच की I P S L C D display देखने को मिलती है। प्रोसेसर आपको एक गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि मीडियाटेक की तरफ से आने वाला MediaTek Helio G eighty five processor देखने को मिलता है। बैक कैमरे सेटअप की बात करें तो आपको चार कैमरों का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पहला कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, दूसरा कैमरा पाँच मेगापिक्सल का एंड तीसरा कैमरा दो मेगापिक्सल का, चौथा कैमरा भी दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और चार्जर आपको अठारह वाट का चार्जर देखने को मिलता है। ये एक इंडियन ब्रांड होने के साथ साथ आपको काफ़ी अच्छा पैकेज देखने को मिलता है स्मार्टफोन के अंदर। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है। तो दोस्तों अब तक जो भी मैंने स्मार्टफोन आपको इस वीडियो में बताए हैं वो सारे के सारे अलग अलग कंपनी के हैं, जैसे कि पहला रेडमी का, दूसरा Realme का, तीसरा Moto का और चौथा है Micromax का। तो अब जो स्मार्टफोन आने वाला है वो है सेम कंपनी का। तो इन चारों स्मार्टफोन में से एक कंपनी रिपीट होगी जो कि होने वाली है रेडमी। अब रेडमी में मुझे एक और स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, हालांकि लेने के लिए मैं Realme का भी Realme Narzo twenty ले सकता था, लेकिन हाल ही में एक मेरे दोस्त ने लिया था तो उसका जो है वो स्मार्टफोन सही नहीं निकला, तो थोड़े से ही गिरने से उसमें बैंड वगैरह आ गए, तो इसलिए मैं उसको बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करता हूँ। तो इसीलिए मैंने Realme Narzo twenty को इग्नोर करते हुए Redmi का redmi note nine लिया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है, अच्छे फीचर्स के साथ आता है। तो इसके यदि हम फीचर्स की बात करें तो आपको इसमें डिस्प्ले छह पॉइंट तिरपन इंच की फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है। प्रोसेसर की बात करें तो MediaTek Helio G eighty five processor देखने को मिलता है, जो कि आपको Micromax in note one के भी अंदर देखने को मिलता है। और बात करें कैमरे की तो आपको इसमें बैक में चार कैमरा का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पहला कैमरा आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा कैमरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा कैमरा दो मेगापिक्सल का, चौथा कैमरा भी दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें तेरह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी आपको पाँच हज़ार बीस एम एच की देखने को मिलती है। और चार्जर की बात करें तो आपको साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिलता है। तो ये स्मार्टफोन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है। तो दोस्तों ये कंप्लीट होते हैं हमारे पांचों के पांचों स्मार्टफोन यहाँ पर आकर। अब बात करते हैं कि आपके पर्पज के हिसाब से आपको कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। तो सबसे पहले पर्पज की यदि बात करें तो यदि आपको एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जिसमें बैटरी एंड डिस्प्ले अच्छी होनी चाहिए तो आपको मैं रिकमेंड करता हूं कि आपको redmi nine power लेना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है। और दूसरा पर्पज है कि आपको कैमरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप realme seven i ले सकते हैं। realme seven i में काफ़ी अच्छा कैमरा आपको देखने को मिलता है। और बात करें कैमरा एंड बैटरी की, कि आपको कैमरा भी अच्छा चाहिए साथ ही साथ बैटरी भी अच्छी चाहिए, डिस्प्ले से आप काम चला लेंगे, तो मैं आपको कंसीडर करना चाहूँगा कि आप moto g nine power ले सकते हैं। कैमरा आपको बैक में जो प्राइमरी कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और जो इसकी बैटरी वो छः हज़ार एम एच की देखने को मिलती है। और ओवरऑल पैकेज की बात करें यानी कि आपको ग्यारह से बारह हज़ार रुपये में एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जिसमें सभी फीचर्स आपको अच्छे देखने को मिले, तो दो स्मार्टफोन निकल के आते हैं, वो redmi note nine और Micromax in note one. और इन दोनों में से भी किसी एक की बात करें तो आप Micromax in note one की तरफ जा सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है, आपको कोई भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। तो ये पांचों स्मार्टफोन मैंने आपको बता दिए। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और कोई ना कोई ऐसा स्मार्टफोन आपने पसंद भी कर लिया होगा। इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।